आज के इस वीडियो में हम लोग क्वेश्चन नंबर 56 से आगे के प्रश्नों को सॉल्व करेंगे और ये इस चैप्टर का लास्ट वीडियो होगा। तो आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 56। क्वेश्चन नंबर 56 है 0.5 into zero point seven, zero point five into zero point seven plus zero point five into zero point eight और बटा में है इसका zero point seven plus zero point eight. तो इस प्रश्न को सॉल्व करने के लिए हम लोग क्या देख रहे हैं कि 0.5 ये 0.7 के भी गुना में है और ये 0.5 0.8 के भी गुना में है। तो इन दोनों में 0.5 दिखाई दे रहा है तो 0.5 को हम लोग क्या कर देते हैं, बाहर निकाल लेते हैं। ये 0.5 हो जाएगा। अगर यहाँ से इन दोनों में से 0.5 बाहर आएगा तो हमारा बचेगा 0.7, है ना, बचेगा हमारा क्या 0.7। इसके बाद यहाँ से 0.5 बाहर आएगा तो यहाँ बचेगा 0.8 और नीचे में हमारा 0.7 और प्लस में 0.8 ही है। ये दोनों सेम मिल रहा है तो दोनों क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, यानी कि हमारा बच जाएगा कौन, 0.5। तो यानी इस प्रश्न का उत्तर जो होगा वो 0.5 ही होगा। ठीक है, आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 57। क्वेश्चन नंबर 57 है zero point zero zero four, zero point zero zero four plus zero point zero four plus zero point four बटा zero point seven plus zero point eight बटा में है zero point two, zero point zero zero two plus zero point zero two plus zero point two. अब हम लोग क्या करेंगे, ऊपर वाले जो भी दिया गया है उसको हम लोग ऐड कर लेंगे और नीचे वाले दोनों को भी हम लोग क्या करेंगे, ऐड करेंगे। तो ऊपर वाले को ऊपर में ऐड कर लेना है, नीचे वाले को नीचे में ऐड करना है। तो अगर ऊपर ऊपर अगर हम लोग ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा zero point four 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 और नीचे वाले को अगर ऐड करते हैं तो ये हो जाएगा zero point two two two. यहाँ दशमलव के बाद तीन अंक है, यहाँ भी दशमलव के बाद तीन अंक है, तो दशमलव क्या हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। और 222 से 244 में भाग लगाएंगे तो दो बार में डिवाइड हो जाएगा, यानी कि इस प्रश्न का आंसर हमारा आ जाएगा कितना, दो। तो ये था क्वेश्चन नंबर 57। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 58।
Question number fifty eight, question number fifty eight है, एक आयत का परिमिति क्या होगी जिसकी लंबाई और चौड़ाई क्रमशः 4.5 और 2.7 सेंटीमीटर है। तो इस प्रश्न में हम लोग को आयत का परिमिति निकालना है। तो आयत की परिमिति बराबर हमारे पास एक फॉर्मूला होता है, आयत की परिमिति बराबर होता है दो गुने लंबाई प्लस चौड़ाई। यहाँ दो का दो रहेगा, लंबाई दिया गया है कितना 4.5 और चौड़ाई दिया गया है कितना 2.7। अब इन दोनों को हम लोग क्या करेंगे, ऐड कर लेंगे, इसके बाद दो से गुना कर देंगे। तो सात और पाँच कितना हो जाएगा बारह, एक बचेगा हासिल, चार और दो छः, छः और एक कितना हो जाएगा सात, यानी कि सेवन पॉइंट टू आ जाएगा। और इसमें गुना कर देना है कितना से, टू से। तो इसको दोनों को गुना करेंगे तो वन फोर्टी फोर आएगा, पॉइंट यहाँ एक अंक के पहले है तो यहाँ पास पॉइंट आ जाएगा, यानी परिमिति आ जाएगा चौदह पॉइंट चार सेंटीमीटर। ठीक है, परिमिति कितना आ जाएगा चौदह पॉइंट चार centimetre. Fifty nine number question, देखिए एक टुकड़ों की लंबाई कितना है टू पॉइंट फाइव है। ठीक है, एक टुकड़े की लंबाई कितना है टू पॉइंट फाइव, एक टुकड़ों की लंबाई कितना है टू पॉइंट फाइव। वैसे ही अगर हम लोग आ, दो टुकड़ों का निकालें या चार टुकड़ों का निकालें, ठीक है, कितने टुकड़ों का निकाल लेते हैं, चार टुकड़ों का। तो चार टुकड़ों की लंबाई कितना हो जाएगा, पच्चीस चौके सौ, यानी दस मीटर। चार टुकड़ों की लंबाई कितनी हो जाएगी दस मीटर। ठीक है, तो ये दस मीटर अगर हम लोग चार से इसको गुना करते हैं तो पहुंचता है कितना, चालीस मीटर तक। तो यहाँ से अगर हम लोग इसमें चार से गुना करेंगे तो ये पहुंच जाएगा कितना टुकड़ा, सोलह टुकड़ा, है ना। दस में चार से गुना किए तो चालीस मीटर पहुंचा ना, तो चार में हम लोग चार से गुना करेंगे। चार से गुना क्यों करेंगे, क्योंकि ये चालीस तक पहुंचने के लिए हम लोग कितना से गुना किए हैं, चार से। तो ये चार टुकड़ा है और चार चार टुकड़ा है टू पॉइंट फाइव का, तो दस हो गया। तो चार में चार से गुना करेंगे तो सोलह टुकड़ा, यानी कि चालीस मीटर में कितना टुकड़ा होगा, सोलह टुकड़ा होगा। अब बचा कितना, बच गया कितना, चालीस, इकतालीस पॉइंट फाइव में से चालीस घटा देंगे तो कितना बच गया, वन पॉइंट फाइव मीटर बच गया, है ना, वन पॉइंट फाइव मीटर बच गया। तो टोटल कितना टुकड़ा हो गया, सोलह, और बचा कितना, वन पॉइंट फाइव। ये था क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन। ठीक है, इसको हम लोग ऐसे भी सोच सकते हैं खुद से कि अगर ये 2.5 एक टुकड़ों की लंबाई 2.5 है, ठीक है, यानी 2.5 है एक टुकड़ों की लंबाई, तो दो टुकड़ा की लंबाई कितना होगा, दो टुकड़ा का लंबाई कितना होगा पाँच, है ना, दो टुकड़ा का लंबाई कितना होगा पाँच, तो चार टुकड़ों की लंबाई कितनी होगी दस, ठीक है, तो आठ टुकड़ों की लंबाई कितनी होगी बीस, और आठ दूनी सोलह, तो यानी सोलह टुकड़ों की लंबाई कितनी होगी चालीस, तो बाकी बच जाएगा वन पॉइंट पाँच मीटर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर देखिए सिक्सटी, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी, एक ट्रेन की औसत चाल पचास पॉइंट सात पाँच किलोमीटर है, पचास पॉइंट सात पाँच किलोमीटर प्रति घंटा है, तो वह ट्रेन छः घंटा में कितनी दूरी तय करेगा। तो एक घंटा में इतना जाता है तो छः घंटा में कितना करेगा, गुना कर देंगे, छः पचे तीस, सात छः बयालीस, बयालीस सौ तीन पैंतालीस, यहाँ चार आ जाएगा, और छः पचे तीस, तीस और चार चौंतीस, है ना, तीन सौ चौवालीस, तीन सौ चौवालीस पॉइंट फाइव, एक मिनट, छः पचे कितना तीस हो गया, अच्छा यहाँ तीस का तीस ही रहेगा, ठीक है, तीन सौ चार पॉइंट पाँच किलोमीटर इसकी दूरी होगी। क्वेश्चन नंबर देखिए, ये था क्वेश्चन नंबर साठ। आइए देखते हैं question number sixty one. Question number sixty one में निम्नलिखित में कौन अवरोही क्रम में है, तो आइए हम लोग इसको ऑप्शन के माध्यम से देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन, निम्नलिखित में कौन अवरोही क्रम है। अवरोही क्रम का मतलब होता है बड़ा से छोटा, ठीक है, बड़ी संख्या से छोटी संख्या की तरफ। तो यहाँ देखिए ये सेवन है, सबसे बड़ी संख्या ये सेवन है, नहीं ये सेवन पॉइंट सेवन है, फिर सेवन पॉइंट जीरो सेवन, तो इससे बड़ी तो ये संख्या हो गई है ना, तो ये ख़त्म हो गया। यहाँ देखिए सेवन पॉइंट सेवन है, फिर seven point zero zero seven है, ठीक है, ये बड़ी संख्या है, उससे छोटी ये संख्या है, लेकिन ये zero point zero zero seven इससे बड़ी संख्या है, तो ये भी ऑप्शन ख़त्म हो गया। Seven point seven, seven point zero seven, फिर सेवन पॉइंट जीरो जीरो सेवन और ये seven point zero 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 seven और सेवन, यही ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, सही होगा, ठीक है, क्योंकि ये सात पॉइंट सात है तो सात पॉइंट जीरो सात है, जीरो जीरो सात है, फिर ट्रिपल जीरो सात है और फिर ये कितना है सात है। कौन अवरोही क्रम में सजाया गया, मतलब बड़ा से छोटा, तो बड़ा से छोटा में कौन सजाया गया इसको भी हम लोग देख लेंगे। तो ये पाँच है, पाँच पॉइंट जीरो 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 पाँच, फिर पाँच पॉइंट जीरो जीरो पाँच है, तो ये छोटी संख्या है, ये बड़ी संख्या है। यहाँ पाँच है, ये पाँच पॉइंट पाँच है, ये छोटी संख्या है, ये बड़ी संख्या है, ये भी नहीं होगा। ये बड़ी संख्या है, इससे छोटी है, लेकिन इससे बड़ी ये संख्या है, तो ये बड़ी संख्या उससे छोटी ये, उससे छोटी ये, फिर उससे छोटी ये और इससे छोटी ये, यानी ऑप्शन नंबर कितना हो जाएगा चार। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री।
ये चार, ये गुना करना है इसको तो जीरो पॉइंट जीरो जीरो चार, तो गुना के लिए चार चौके सोलह, सोलह चौके चौंसठ, चौंसठ आएगा। तीन अंक यहाँ, दो अंक यहाँ और एक अंक यहाँ, तो तीन दो पाँच, पाँच और एक कितना, छः अंक, तो छः अंक होना चाहिए। तो चौंसठ में तो दो अंक है यानी चार जीरो है, तो चार जीरो वाला ऑप्शन ये है, यही वाला इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। पंद्रह पॉइंट छः दो पाँच भागा टू पॉइंट फाइव बराबर छः पॉइंट टू पाँच है, तो छः पॉइंट टू पाँच गुने टू पॉइंट फाइव बराबर कितना होगा। देखिए भागा में है, इसको इधर ले आएंगे तो ये गुना में हो जाएगा, है ना। ये भाग में है, इसको इस साइड ले आएंगे तो किस में आ जाएगा, गुना में आ जाएगा। लेकिन ये गुना में क्या आएगा, तो टू पॉइंट फाइव आएगा, है ना। लेकिन यहाँ दिया है कितना, ट्वेंटी फाइव से गुना करना है। देखिए इसको हम बताते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर। सिक्सटी फोर में पंद्रह पॉइंट छः दो पाँच को भाग दे दिया गया है टू पॉइंट फाइव से और इसका आंसर लाया गया है छः पॉइंट दो पाँच, है ना। इसका आंसर कितना है, छः पॉइंट दो पाँच। हम लोग को निकालना है कि छः पॉइंट दो पाँच गुना ट्वेंटी फाइव का मान क्या होगा। यहाँ से भाग में है, इधर ले जाएंगे गुना में हो जाएगा, यानी पंद्रह पॉइंट छः दो पाँच बराबर हो जाएगा छः पॉइंट टू पाँच गुना में टू पॉइंट फाइव गुना में टू पॉइंट फाइव। देखिए टू पॉइंट फाइव है, लेकिन यहाँ गुना किया गया कितना से, पच्चीस से। तो इस टू पॉइंट फाइव को पच्चीस बनाने के लिए कितना से गुना करेंगे, दस से। जब इस इधर बराबर के इस साइड दस से गुना कर रहे हैं तो बराबर के इधर भी हम लोग कितना से गुना कर देंगे, दस से गुना कर देंगे। तो ये हो जाएगा छः पॉइंट दो पाँच और गुना में पच्चीस, और इससे दस से गुना करेंगे तो ये जो दशमलव है अपने स्थान से इधर चला आएगा दाहिनी तरफ, ठीक है, यानी कि एक सौ छप्पन पॉइंट टू फाइव, यही इसका क्या आ जाएगा आंसर। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव। सिक्सटी फाइव में गुना किया गया है five into zero point five into zero point zero five और इसमें गुना किया गया जीरो पॉइंट जीरो जीरो फाइव। इसका गुणनफल निकालना है तो सबको गुना कर देंगे, पाँच पच्चीस, पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस पच्चीस हो जाएगा छः सौ पच्चीस, छः सौ पच्चीस। यहाँ देखिए तीन अंक है दशमलव के बाद, यहाँ दो अंक और यहाँ एक अंक, तो तीन दो पाँच और एक छः अंक, तो यहाँ तीन अंक है तो तीन ठो हम लोग क्या लगा देंगे, जीरो पॉइंट यहाँ लगा देंगे, यानी कि इस ये जो ऑप्शन जिसमें होगा वही आंसर होगा। तो ऑप्शन नंबर चार है इसका। निम्नलिखित में से कौन एक के बराबर है? क्वेश्चन नंबर देखिए सिक्सटी सिक्स, सिक्सटी सिक्स कौन एक के बराबर है? तो एक के बराबर कौन है, इसको हम लोग चेक कर लेते हैं। ये ये तो एक के बराबर नहीं है, क्या है कि चार सौ पाँच है, यहाँ पॉइंट चार सौ पाँच है, ठीक है, यहाँ फोर पॉइंट ज़ीरो फाइव है, यहाँ zero point four point zero point four zero five into thirty है। अगर इसका दस का गुना करेंगे तो यहाँ फोर पॉइंट ज़ीरो पाँच आएगा, ठीक है, और यहाँ तीन बच जाएगा, तो यही इसके क्या हो जाएगा बराबर। कैसे बराबर होगा, ऑप्शन से हम लोग देख लेंगे, यानी कि zero point four zero point four zero five गुना में तीस और बटा में नीचे फोर पॉइंट ज़ीरो फाइव गुना में तीन। देखिए यहाँ से दस निकालेंगे, ज़ीरो पॉइंट फोर ज़ीरो फाइव है, दस निकाल लेते हैं और तीन इधर लिख देते हैं, यहाँ फोर पॉइंट ज़ीरो फाइव है, यहाँ तीन हो जाएगा। ये दस का गुना जब इसमें करेंगे तो ये हो जाएगा four point zero five into three और बटा में इधर four point zero four into four point zero five into three. अब ये देखिए फोर पॉइंट फाइव से फोर पॉइंट ज़ीरो फाइव, ये तीन से तीन ख़त्म, तो एक बच जाएगा, इसका आंसर आ जाएगा, तो यही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन, आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन। तीन बटा पाँच गुना टू पॉइंट वन प्लस दो बटा पाँच गुना टू पॉइंट वन। देखिए टू पॉइंट वन इसमें भी गुना में है, टू पॉइंट वन इसमें भी गुना में है, तो इन दोनों को क्या करेंगे बाहर निकाल देंगे। यहाँ बचेगा तीन बटा पाँच और यहाँ बचेगा दो बटा पाँच। ये टू पॉइंट वन रहेगा, ये पाँच पाँच का एलसीएम कितना पाँच, ये दोनों जुड़ जाएगा तो कितना पाँच, ये ख़त्म हो जाएगा, यानी इसका आंसर कितना आ जाएगा टू पॉइंट वन। तो आज के वीडियो में ये पूरा का पूरा चैप्टर समाप्त हो गया। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसे शेयर कीजिए। Thank you.